हमारे चैनल को Subscribe करें और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएं।
Jyotish Ratan Kendra चैनल पर हमारे आप सभी प्रिय दर्शक गणों का बहुत बहुत हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। प्रिय साथियों, मैं हूं आचार्य पंडित सर्वदानंद शर्मा। मेरी ओर से भी आप सभी को बहुत बहुत प्यार भरा नमस्कार। तो साथियों, आज हम आपके साथ चर्चा करने वाले हैं आपके अपने मासिक राशिफल के विषय में, यानी कि मंथली राशिफल जो कि फरवरी दो हज़ार चौबीस का है। और आज के इस कार्यक्रम के दौरान जो हम चर्चा करेंगे, जो हमारे वृश्चिक लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं, यानी कि जिनका स्कॉर्पियो असेंडेंट बनता है, उनके विषय में बात होगी और बताएंगे कि भिन्न भिन्न क्षेत्रों में आपको किस प्रकार के ग्रहों के द्वारा संकेत मिल रहे हैं रिजल्ट्स मिलने के, इसकी चर्चा हम आपसे बहुत खोल के करेंगे। लेकिन ग्रहों की जो स्थिति है गोचर में, आसमान में, फरवरी दो हज़ार चौबीस में वो किस प्रकार की रहने वाली है, तो जो स्थिति रहने वाली है उससे भी आपको अवगत कराना पसंद करेंगे हम। और ठीक हमारे पीछे स्क्रीन पे आप एक चार्ट देख पा रहे होंगे, वो आप वृश्चिक लगन राशि के जातकों का चार्ट है और उस चार्ट में हमने ग्रहों की स्थिति को बहुत ही स्पष्ट रूप से दर्शाया है। कौन सा ग्रह किस राशि में, किस भाव में, किस ग्रह के साथ संबंध बना करके, युति बना करके बैठा हुआ है। लेकिन साथियों, ये तो हमने स्पष्ट कर दिया, लेकिन इनमें से ही कुछ ग्रह अपना इस महीने करेंगे राशि का परिवर्तन। अब वो कौन सा ग्रह किस राशि में से निकल के किस राशि में प्रवेश करेगा, कब करेगा, ये सारी जानकारी बहुत संक्षेप में हम आपको देंगे। और उसी के आधार पर जैसी ये ग्रहों की स्थिति है रहने वाली, उसी के आधार पर आपको परिणामों की प्राप्ति होगी। उसी के विषय में हम आपसे चर्चा करेंगे। और जहां पर कुछ नेगेटिव रिजल्ट्स की बात लगेगी कि ऐसा महसूस होगा कि भाई यहाँ पर जातक को इस फील्ड में अलग अलग फील्ड की बात जैसे होगी, तो जिस फील्ड में भी नेगेटिव रिजल्ट्स मिलने की संभावना अधिक होगी, हम आपको उसी से संबंधित कुछ आसान सरल उपाय भी देंगे करने के लिए, बताएंगे कि आप ये उपाय करें। अगर आप उन उपायों को करते हैं तो निश्चित रूप से आपको उसका लाभ होगा। तो साथियों, आइए सबसे पहले आपको ग्रहों की स्थिति से अवगत करा देते हैं गोचर में जो है फरवरी दो हज़ार चौबीस में। सबसे पहले बात करते हैं, देखिए आपका जो ये चार्ट है वृश्चिक लगन राशि के जातकों का, यहाँ पर जहाँ पर दस नंबर लिखा हुआ है थर्ड हाउस है और सूर्य मंगल बुध तीन ग्रह एक साथ बैठे हुए हैं, तीन ग्रहों का योग बना हुआ है। यहाँ पर सूर्य अपनी शत्रु राशि में है और ये मकर राशि है। दस नंबर जो लिखा हुआ है मकर राशि शनि की राशि होती है, शनि की घर है ये। तो सूर्य अपनी शत्रु के घर में बैठे हुए हैं, लेकिन तेरह फरवरी को ये अपना राशि परिवर्तन करेंगे और ये अपनी शत्रु राशि से निकल के शत्रु राशि में ही प्रवेश करेंगे आगे कुंभ राशि में, जहां पर ग्यारह नंबर लिखा है, शनि देव बैठे हैं। तो सूर्य भी वहीं चले जाएंगे, शनि के साथ संबंध बनाएंगे। हालांकि शनि जो है वो सूर्य के मित्र हैं, लेकिन पिता पुत्र होने के बावजूद भी आपस में शत्रुता वाला रिश्ता है। तो यहाँ पर सूर्य अपने शत्रु ग्रह के साथ बैठेंगे जाकर के तेरह फरवरी से लेकर महीने के अंत तक। साथियों, इसके बाद बुध भी अपना राशि परिवर्तन करेंगे। बुध भी जो है अपनी समराशि मकर में बैठे हुए हैं, थर्ड हाउस में सूर्य और मंगल के साथ। ये भी बीस फरवरी को वहां से जब निकलेंगे तो ये मार्गी और अस्त अवस्था में निकलेंगे, क्योंकि सूर्य के साथ है। तो जब ये वहां से आएंगे बीस फरवरी को तो ये भी कुंभ राशि में आएंगे, अपनी समराशि में। तो जब ये कुंभ राशि में बीस फरवरी को आएंगे तो फिर ये महीने के अंत तक यहीं बैठे रहेंगे, इसी में ही बने रहेंगे और इनका सूर्य और शनि के साथ संबंध बनेगा, लेकिन ये होंगे अस्त अवस्था में। शनि की बात कर लेते हैं। शनि भी जो है, यूं तो उनकी अपनी राशि है, अपना घर है कुंभ राशि, जहां ग्यारह नंबर लिखा है जहां पर शनि बैठे हैं, और ये अच्छी स्थिति में भी रहेंगे एक फरवरी से, मार्गी उदय अवस्था में होंगे, लेकिन बारह फरवरी को ये अस्त हो जाएंगे, क्योंकि सूर्य आ रहे हैं इनके पास, और जिस जो भी ग्रह सूर्य से नजदीक में होता है वो ग्रह अस्त हो जाता है एक निश्चित डिग्री पर आकर के। हर ग्रह की अपनी अपनी अलग वो है कि कौन सा ग्रह कितने डिग्री पर जाकर के सूर्य के नजदीक अस्त होगा, कंबस्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है ये बारह तारीख को ही अस्त हो जाएंगे शनि, जो कि महीने के अंत तक अस्त ही रहेंगे, यानी कि इनकी पोजीशन जो इतनी अच्छी थी उसमें भी कमी आ जाएगी। बुध भी ऑलरेडी अस्त है। अब बात करते हैं कि भाई मंगल, मंगल जो आप बैठा हुआ देख रहे हैं सूर्य और बुध के साथ मकर राशि में थर्ड हाउस में, ये भी यहाँ पर पांच फरवरी को पहुंचेंगे। एक फरवरी से पांच फरवरी तक ये अपने समग्रह शुक्र के साथ बने रहेंगे अपनी मित्र राशि धनु में, जहां पर नौ नंबर लिखा है, शुक्र जहां पर बैठे हुए हैं सेकंड हाउस में। तो ये सेकंड हाउस से निकलेंगे पांच फरवरी को शुक्र का साथ छोड़ करके अपनी उच्च राशि मकर में ये आएंगे पांच फरवरी को, और फिर इनका सूर्य और बुध के साथ संबंध बनेगा। पांच फरवरी से लेकर तेरह फरवरी तक सूर्य के साथ रहेंगे ये अपनी उच्च राशि मकर में थर्ड हाउस में, और बीस फरवरी तक ये अपने शत्रु ग्रह बुध के साथ रहेंगे और पूरे महीने ये मार्गी और उदयावस्था में बने रहेंगे इसी घर में, इसी राशि में, अपनी उच्च राशि में। अब बात करेंगे शुक्र की। साथियों, शुक्र भी मार्गी और उदयावस्था में है, अच्छी मजबूत पोजीशन में है और अपनी सम राशि धनु में बने हुए हैं सेकंड हाउस में। लेकिन ये भी बारह फरवरी को अपना राशि परिवर्तन करते हुए इस राशि से निकल करके अपनी मित्र के घर में प्रवेश इनका होगा, यानी कि शनि के घर में, मकर राशि में। तो जब शुक्र भी बारह तारीख को यहाँ पर आ जाएंगे मार्गी और उदयावस्था में, तो बारह तारीख से बीस तारीख तक उनका अपने मित्र ग्रह बुध के साथ रहेगा संबंध, और बारह तारीख से महीने के अंत तक उनका अपने समग्रह मंगल के साथ संबंध रहेगा। अब आगे बात करते हैं केतु की। केतु जो है इलेवेंथ हाउस में है, ग्यारहवें भाव में है, अपनी सम राशि कन्या में है और इसी प्रकार बने रहेंगे पूरे माह। अब बात करेंगे गुरु बृहस्पति की। तो गुरु बृहस्पति जो है वो भी अपनी मित्र राशि मेष में, मंगल की राशि में बैठे हुए हैं मार्गी और उदय अवस्था में, छठे भाव में, और ये इसी प्रकार बने रहेंगे पूरे माह।
राहु की बात कर लेते हैं तो राहु भी जो है वो अपनी सम राशि मीन में यानी कि बृहस्पति के घर में, बृहस्पति की राशि में फिफ्थ हाउस पंचम हाउस में बने हुए हैं, इसी प्रकार बने रहेंगे। तो साथियों ये थी वो ग्रहों की स्थिति जिससे अभी हमने आपको अवगत कराया है। इन ग्रहों की स्थिति के आधार पर आपको किस प्रकार के परिणामों की प्राप्ति होने जा रही है फरवरी दो हज़ार चौबीस में, अब हम इसकी चर्चा आपसे करेंगे कि भाई सबसे पहले आपका जो करियर क्षेत्र है वो कैसा रहने वाला है फरवरी दो हज़ार चौबीस में, यानी कि करियर को लेकर के ग्रह किस प्रकार का संकेत दे रहे हैं। तो आइए साथियों सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे कि देखिए यूं तो शनि के द्वारा जहां पर शनि विराजमान है, जैसा मैंने बताया था अभी चर्चा के दौरान कि बहुत अच्छा राजयोग का निर्माण इन्होंने यहां पर बैठ करके किया हुआ है, लेकिन अब क्योंकि बारह तारीख से ये अस्त हो जाएंगे तो इनकी स्थिति काफी कमजोर होगी। लेकिन क्या है कि ये यहां पर बैठना इनका आपके करियर के लिए ये मुश्किलें खड़ी करेंगे। आपके करियर में ये कुछ ज़्यादा ही परेशानियां, कठिनाइयां, चैलेंजेस पैदा करेंगे ये। लेकिन आपको घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना है। एक तारीख से लेके बारह तारीख तक तो आपको ये सब चीज़ों का बारह दिन तो आपको जरूर परेशानी रहेगी। फरवरी दो हज़ार चौबीस में अपने कार्य क्षेत्र में रिजल्ट्स आपके अनुकूल प्राप्त नहीं होंगे, जैसा आप चाहेंगे, आपके मन के मुताबिक रिजल्ट्सों की प्राप्ति आप नहीं कर पाएंगे या करने में आपको काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। लेकिन तेरह तारीख से जैसे ही सूर्य यहाँ पर आएंगे, आपके कार्यों में जो विघ्न, बाधाएं, कठिनाइयां, चैलेंजेस, परेशानियां आ रही थी वो धीरे धीरे स्वतः ही दूर होंगी और आपके लिए मार्ग प्रशस्त होंगे, आप सफलता पाएंगे और सफलता की सीढ़ियां चढ़ेंगे। और जिन कार्यों में आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था वही कार्य बहुत आसानी से आप पूरे कर पाएंगे सफलता के साथ। और इतना ही नहीं, जब आपके कार्य पूरे होंगे तो आपके मान सम्मान में भी वृद्धि होगी, लोग भी आपसे प्रभावित होंगे, आपके कार्य से भी प्रभावित होंगे, आपके कार्यशैली से भी प्रभावित होंगे। ये महीने के अंत तक चलना है, तेरह फरवरी से लेके। तो इस प्रकार का कुछ रिजल्ट्स का आपके लिए बनेगा योग वृश्चिक लगन राशि के जातकों के लिए। अब बात करेंगे कि भाई धन की स्थिति कैसी रहने वाली है। तो प्रिय साथियों आपको बताना चाहेंगे कि देखिए एक तारीख से और बीस तारीख के बीच में धन की जो आगमन है वो सामान्य रूप से आपके लिए होता रहेगा। एक फरवरी से और बीस फरवरी के बीच में सामान्य रूप से धन का आगमन चलता रहेगा। और अगर आप कहीं पर अपने पैसे को इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपको बताना चाहेंगे कि ये इन्वेस्टमेंट पहली बात तो किसी एक्सपर्ट की सलाह के बगैर नहीं करना चाहिए। दूसरी बात, अगर करना ही है तो आप बारह तारीख से पहले पहले इन्वेस्टमेंट करें, एक तारीख से बारह के बीच में, या जो भी सेविंग आपको करनी है अपने पैसे की बारह तक आप कर पाएंगे। या अगर आपने पहले से कोई प्लानिंग की हुई है कि मुझे पैसा इतना, मुझे फलानी जगह जोड़ना है, इतना मुझे वहाँ सेव करना है, तो ये आप इम्प्लीमेंट बहुत आसानी से कर पाएंगे बारह फरवरी से पहले पहले, एक फरवरी से बारह फरवरी के बीच में। कहने का भाव ये है, वो समय आपके लिए बड़ा अनुकूल है इस, इस काम के लिए। उसके बाद फिर थोड़ी सी थोड़ी सी दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है, थोड़ी परेशानी आ सकती है आपको धन का संचय करने में। आगे बात करेंगे कि भाई सुख सुविधाएं, देखिए सुख सुविधाएं तो आपके लिए काफ़ी मौजूद रहेंगी, लेकिन उनका लाभ आप कितना ले पाते हैं ये भी एक सोचने वाला विषय है। और सोचने वाला विषय क्या है, आपको बता दें कि सुख साधन होते हुए भी उनका लाभ लेने में आप सक्षम नहीं रहेंगे। सक्षम रहने के ना रहने का एक ही कारण है, एक ही वजह है कि व्यक्ति जब अपने दूसरे कार्यों पर उसका फोकस होता है और अधिक फोकस होता है तो उसका इन चीज़ों की तरफ ध्यान नहीं जाता है, नहीं जा पाता है। तो ऐसी स्थिति आपके भी जीवन में रहेगी। आगे बात करेंगे कि देखिए साथियों, बताना चाहेंगे कि मातृपक्ष से आप बिल्कुल भी देखिए, हो सकता है उनकी नाराजगी का सामना आपको करना पड़ जाए। ससुराल पक्ष से भी कुछ अच्छी समाचार ना प्राप्त हो अपने मन माफिक, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप माता का अपमान करें, उनका निरादर करें, ऐसा कदापि नहीं होना चाहिए। माता का सम्मान जरूर करें, चाहे जो भी स्थिति रहे, अच्छा रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा अगर आप ऐसी सोच रखेंगे तो आपके लिए। अब आगे बात करते हैं कि भाई प्रेम संबंध कैसे रहने वाले हैं। प्रेम संबंधों को लेकर के आप वृश्चिक लगन राशि के जातकों के लिए ग्रहों का किस प्रकार का संकेत है, तो मैं आपको बताना चाहूंगा, डेट दे रहा हूं मैं आपको बारह फरवरी से और बीस फरवरी का टाइम है, ज्यादा लंबा समय नहीं है। बारह फरवरी से बीस फरवरी के बीच में जो आपकी मित्रता है वो बहुत ही सरे चढ़ेगी। जिसके भी साथ आपका रोमांस है या आपका जो लिव इन रिलेशन में है, आप जो भी है, बहुत अच्छा रहेगा, काफ़ी प्रोग्रेस करेंगे, एंजॉय करेंगे आप अपनी मित्रता को। मैं ये आपसे बताना चाहता हूँ।
और हो भी सकता है कि इस दरमियान आप शादी विवाह करने की कोशिश करें, हालांकि इतना आसान नहीं है, ये योग थोड़ा सा टिपिकल योग है, इसमें जरूरी नहीं है कि आपको सफलता मिल ही जाए, तो कुछ इस प्रकार का योग है। लेकिन आपके अपने रिलेशन बहुत मजबूत होंगे बारह से बीस के बीच में, और आप कहीं दूर यात्रा पर भी जा सकते हैं अपने मित्र के साथ, शॉर्ट जर्नी भी कर सकते हैं, लॉन्ग डिस्टेंस जर्नी पर भी जा सकते हैं एंजॉय के लिए। इस प्रकार का योग बनेगा बारह तारीख से बीस तारीख के बीच में। आगे बात करते हैं कि भाई वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा। तो साथियों बताना चाहेंगे कि वैवाहिक जीवन जो है वो एक फरवरी से बारह फरवरी तक, शुरू के बारह दिन जो है उसमें तो थोड़ा सा आपके और उनके बीच में तालमेल अच्छा ना बन पाए, इसकी संभावना कुछ अधिक है। लेकिन हाँ, बारह फरवरी से लेकर के और महीने के अंत तक का जो समय होगा वो आपके लिए काफी सही होगा। उसमें किसी प्रकार की कोई झंझट या प्रॉब्लम हमें दिखाई नहीं देती आपके वैवाहिक जीवन को लेके। और इसके आगे बात करते हैं पारिवारिक संबंधों को लेकर के। भाई साहब आप देखिए, vrishchik rashi के जो हमारे जो मित्र हैं, आपके परिजनों के साथ जो अपने संबंध हैं एक फरवरी से बारह फरवरी तक बहुत ही अच्छे रहने वाले हैं, बहुत अच्छे मधुर रिलेशन। उसमें आपकी वाणी का बहुत बड़ा योगदान होगा, आपका व्यवहार बहुत अच्छा, व्यवहार कुशल रहेंगे आप, और इसी वजह से आपके संबंध उनके साथ बहुत अच्छे रहेंगे। और बारह तारीख से लेके महीने के अंत तक सामान्य रूप से बने रहेंगे संबंध, ना खटास होगी ना मिठास होगी, बहुत ही सामान्य संबंध जिनको कहा जाता है इस प्रकार के बनेंगे। बात करेंगे छात्रों को लेकर के कि उनकी स्टडी को लेकर के। देखिए मैं बताना चाहता हूं प्रिय साथियों कि आपकी स्टडी को लेकर के ग्रहों की ओर से जो संकेत हैं वो अच्छे नहीं हैं। कहीं ना कहीं आपका पढ़ाई की ओर से मन भटकना, दिल का ना लगना पढ़ने में, कुछ इस प्रकार के संकेत ग्रहों की ओर से हैं। और अगर ऐसी स्थिति बनती है तो फिर तो रिजल्ट्स तो मान के चलिए कि भाई प्रभावित होंगे ही। तो यहाँ पर बहुत अधिक ध्यान देने की आवश्यकता है। बाकी उपाय हम आपको अंत में जरूर बताएंगे क्या करने हैं, तो अगर आप उपाय करेंगे तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। तो साथियों ये स्थिति आप छात्रों की रहेगी। वृश्चिक लगन राशि के जो जातक हैं, बहुत ध्यान देने की जरूरत है। संतान की बात कर लेते हैं कि माता पिता को संतान, देखिए संतान की बुद्धि भी बीच बीच में घूम सकती है और वो भी माता पिता उन उनके ऊपर ज़्यादा प्रेशर बिल्डअप ना करें, उनसे ज़्यादा ये एक्सपेक्टेशन भी ना रखें कि हमें बच्चे कुछ इस प्रकार का देंगे, संतान हमसे हमको ये मिल जाएगा, वो एक्सपेक्टेशंस ना रखें। अब जो समय है वो उनसे एक्सपेक्ट करने का नहीं है। ग्रहों के संकेत कुछ उल्टी दिशा में है, तो यहाँ पर थोड़ा सा इस बात का जरूर ध्यान रखिएगा।
अंत में बात करेंगे स्वास्थ्य की। भाई वृश्चिक लगन राशि के जो जातक हैं, आपको देखिए पेट से संबंधित बीमारियां या परेशानियां ज़्यादा रहने के संकेत मिल रहे हैं ग्रहों की ओर से। अपने खान पीन पर जरा थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, स्ट्रीट फूड खाने से बचिएगा और भी इधर उधर की चीज़ें खाने से बचें। समय समय पर मेडिकल चेकअप करवाएं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। बाकी अपच हो गया, इंडाइजेशन हो गया, ये इस तरीके की समस्या बनने की संभावनाएं ज़्यादा हैं। अब उपाय क्या किए जाएं ताकि स्टूडेंट्स भी या जो भी जिस क्षेत्र से भी जुड़े हुए लोग हैं वृश्चिक लगन राशि के, उनको सभी को इसका फ़ायदा मिले। तो भाई साथियों, मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि देखिए, एक तो सबसे पहला उपाय, माँ दुर्गा जी की पूजा जरूर करें, नित्य प्रतिदिन करें, किसी भी रूप में करें, उनकी पूजा करें, उनकी भक्ति करें, अंत में उनकी आरती करें। और जो छात्र हैं वो माँ सरस्वती जी की भी पूजा करें, चाहे सरस्वती माता के मंत्रों का जप कर सकते हैं आप, चाहे सरस्वती चालीसा कर लें, बहुत कुछ है। माँ सरस्वती जी की पूजा करके उनकी अंत में आरती भी करनी है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी बुद्धि बिल्कुल अपने काम पर, अपनी पढ़ाई पर फोकस आप कर पाएँ, दिल आपका पढ़ाई में लगे, तो माँ सरस्वती जी की पूजा जरूर करते रहिए। और ये अभी आपको लंबे समय तक करना है, क्योंकि राहु जब आ जाते हैं एक राशि में तो डेढ़ साल तक रहते हैं, डेढ़ वर्ष। तो ये आप जो हम उपाय दे रहे हैं, अगले राशिफल में ना भी हम बताएं, आप ये करते रहिए। और माँ दुर्गा की पूजा बताया है। और गुरुवार के दिन गुरुवार के दिन केले के वृक्ष की पूजा भी अवश्य करें। बाकी आपके शौर्य में कमी नहीं रहेगी, आपके एनर्जी लेवल में कमी नहीं रहेगी, एनर्जी लेवल आपका भरपूर रहने वाला है। लेकिन भाग्य में थोड़ी कमी एहसास होगा आपको, लेकिन भाग्य को भी आप बदल सकते हैं अपने परिश्रम से, अपनी मेहनत से। तो प्रिय साथियों, इस प्रकार की स्थिति आपके रहने वाली है। अब जो हमने छोटे छोटे दो या तीन उपाय दिए हैं, ये आप जरूर करें अपने जीवन में, अगर आप लाभ लेना चाहते हैं तो। प्रिय साथियों, ये था आप वृश्चिक लगन राशि के जो हमारे मित्र हैं उनका फरवरी दो हज़ार चौबीस का मंथली राशिफल। आपको पसंद आया तो लाइक कर दें वीडियो, चैनल को भी Subscribe करना ना भूलें और अधिक से अधिक मात्रा में वीडियो शेयर करें ताकि दूसरे लोग इस जानकारी का लाभ प्राप्त कर सकें। और यदि आप चाहते हैं कि आने वाले दिनों में जो भी हमारे वीडियोस एस्ट्रोलॉजी के टॉपिक पर बनेंगे उन सभी की नोटिफिकेशन, वो वीडियोस सीधे आप तक पहुंच सकें, तो उसके लिए आप बेल आइकन जरूर प्रेस करें। जी, तो इसी के साथ अब हम अपने इस कार्यक्रम का समापन करेंगे और अपनी वाणी को देंगे विराम और अपने आप सभी प्रिय दर्शक गणों से भी लेंगे इजाज़त। तो इसी के साथ आप सभी का सहृदय बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी।